नमस्कार दोस्ता आप सर्वीको टेक्नो जानी इन्फो कौम के एक नए वीडियो में सुवागा थे दोस्तो इस पर में हम बात करेंगे LG के नए मोबाइल के बारे में को भी में बताया गया थे की डव्लू के नीचे पैसा है एक सिनवा था डबल धामल वुसी टाइप का वह डबलू वाला सीरीज एहीं पर एलजी ने लेके आया है और डबलू वाले सीरीज में तीन मोबाइल एलजी सबसे पहले लाँच करने वाला है और बताया जा रहा है कि जल दे लॉंच होने वाला है अगले सेकेंड आप जुलाई को साय दे लॉंच हो जाएगा तो यहीं पर जोती नया मोबहल है वो है 8,999 रुपीज एक धमकादार प्राइस के साथ ही पर लॉंच किया गया डबलू सीरीज को डबलू टेन जो की 8,999 रुपीज में लॉंच किया गया और जो डबलू थर्टी है वो 9,999 रुपीज में मिलेगी और डबलू थर्टी प्रो बाद में आएगा मदलब 2nd July के बाद आएगा जहाँ पर मुझे लगता है कि 11,999 में यह आपको मिलने वाला है डबलू थरी प्रो तो इस विद्वन में हम बात करेंगे डबलू टेन के बार में डबलू टेन के बार में डीटेन्स में बात करेंगे क्या दिया आ जा रहा है फोन कैसे होने वाला है, पर्फर्मेंस कैसे आपको मिलेगी, अगर आप खरिदते हैं LG का W10, तो आपको कैसा पर्फर्मेंस मिलेगी, W10 में वो सब कुस डिसक्स करेंगे, वीडियो अगर पसंद आई, इंफर्मेटिव हुआ, तो लाइक कर देना, शेर कर देना, अपने दोस् LG W10, जो है, जैसे मैंने बताया, जूलाइ सेकेंड को लांच होने वाला है, और इहीं पर प्राइस रखा गया है, वो है 8999, मतलब 8999 रूपीज आपको मिलेगी, अमाजन के उपर साहिदे मिलेगी, ऑफलाइन मार्केट में भी मिल सकता है, तो इहीं पर सब से पहले आपको मिलती है, वो एक नौच वाला स्क्रीन ही पर आपको मिलती है, बरहा सा नौच मिलती है, आइफोन जैसा, या फिर पोको फोन जैसा, नौच इहीं पर आपको मिलती है, जहां पर आपको जो यह पीस है, वो देखने को मिलेगी, कैमेला सेंसर सब दिया गया है, बरहा सा दोनों साइट जो स्क्रीन है वो उचा किया गया है और इंग पर आपको 6.1 इंच का HD प्लास डिस्प्ले मिलती है जिसका रिजुलूशन रखा गया है 720 x 1512 एक ऐसार रिजुलूशन पता नहीं जो भी हो 720 x 1512 मतलब HD प्लास डिस्प्ले आप कहीं पर देखने को मिलेगी 271 PPI के साथ डिस्प्ले जो है वो एवरेज मिलने वाला है IPS LCD डिस्प्ले होने वाला है और 19 to 9 aspect ratio दिया गया डिस्प्ले के साथ notch वाला डिस्प्ले 6.19 इंच का body to aspect ratio आपको 80% का body to aspect ratio देखने को मिलेगी मतलब जो bezel less जैसा आप कहते है थे पहले वह इसा नहीं मिलने वाला है थोड़ा आपको cheek जो है उपर नीचे साइड में मिलने वाला है इसका लगा आपको मिलती है Mediatek का जी हां दोस्तों Mediatek का P22 processor Helio P22 processor 3GB और 32GB combination के साथ 3GB RAM और 32GB internal storage और dedicated microSD card slot मिलेगी जो की 256GB तक सापोर्ट करती है जी हां दोस्तों आपको मिलती है डूएल रियार कैमेरा 13 Megapixel और 5 Megapixel का जो 13 Megapixel का वो में सेंसर है और 5 Megapixel का देट सेंसर है कोई फी ओवाइट एंगल सेंसर आपको यहीं पर देखने को नहीं मिलती है 12 Megapixel का फॉंड केमेरा LED फ्लास फॉंड में भी रियार में भी डूएल फ्लास फॉंड में सॉफ्ट एलीड फ्लास मिलती है यहाई कैमेरा बताया जा रहा एंजी के तरफ से डबल माइक्रोफोन मिलती है मतलब noise cancellation microphone आपको मिलती है बड़ी आप फॉन होने वाला है 3.5 में ज पॉन मिलती है रियार फिंगर पीन मिलती है पीछी के तरफ फिंगर पीन मिल जाती है इसके अलावा आपको मिलती है 4000 मिली एंपर का बैटरी जो बड़िया चीज है एक बड़िया फोन होने वाला है LG W10 जो की बड़िया चीज होने वाला है MediaTek का Helio P22 के साथ 3GB RAM के साथ 32GB internal storage के साथ dedicated microSD card slot 13 और 5MP का rear camera 8MP का phone camera और 4000 mAh बैटरी एक दमदर फोन होने वाला है LG 10 जो अगर आप चाहते एक budget android phone करिदने के लिए android 9 के ओपर यह मिल रहा है android 9.0 Pi के ओपर मिलेगी on the top of the LG screen पता नहीं उसका नाम किया मुझे ही याद नहीं है और मुझे जानकारी भी नहीं है जो भी हो android 9.0 मिलती है 4000 mAh का battery मिलते एक बड़िया दमदर phone होने वाला है अगर आप खरिदना चाहते तो आप खरिद सकते हैं लेकिन खरिदने से पहले आपके यह मेरा video पूरा अंतक देखिए यहीं पर मैं कुछ चीज कहने वाला हूं जो आपको बड़िया सुनने में तेरा और पांच मेगापेक्सल कंबिनेशन में रियार कैमेरा 8 मेगापेक्सल का phone कैमेरा बोथ एलेडी साइड बोथ साइड एलेडी फ्लाश 6.19 इंच का HD प्लास डिस्प्ले और कुछ 4000 मिली एमपेर का बैटरी डूल 4G 4T सपोर्टेड और कुछ और कुछ नहीं रियार फ 2.0 मिल दिये तो एहीं पे 9000 रूपीज में आपको थोड़ा और ज्यादा मिल सकता है अगर आप आसूस के phone के उपर चले जाएंगे आसूस जेंफोन मैक्स प्रो एम वान 5000 मिली एमपेर का बैटरी इसके अलावा आसूस जेंफोन मैक्स प्रो एम टू का मैक्स प्रो एम टू सोड़्य असूस जेंफोन मैक्स एम टू उसमें भी आपको 4000 मिले एमपार का बैटरी मिलती है बरिया कैमेरा मिल जाती है नौच वाला डिस्प्ले मिलती है बरिया चीज मिलती है एंड्रॉइड स्टॉक एंडॉइड मिलती है एहीं पे जो एल्जी का Android Pi ये 9.0 लेकिन LG का स्की नहीं पर चरा हुआ रहेगा. LG W10 भी. Camera 13-5 अच्छा है combination लेकिन कौन सा sensor यूज़ किया गया अभी तक LG से unveil नहीं किया है. जब ये phone launch होगा तब साइद बताया जाएगा LG के तरफ से. हम भी ढूने की कोशिश करेंगे जब भी आपडेट मिल जाए. LG W10 के बारे में और जान करी और details वीडियो मैं आपको देता रहूँगा. इसका अलावा, phone पे आपको कोई भी protection नहीं मिल दिये. इस phone का actual price जो होना था, जो भी combination दिया जा रहा है, जो भी मिल रहा है इस phone पे, अगर आप खड़िते हैं, आपको जो भी दिया जाता है, जार्जार हो जो भी हो दिया जाता है, phone के box में अच्छे से packing करके आपको दिया जाता है. इस phone का price अगर 6999 या फिर 7,499 रूपीस, मतलब 7,500 रूपीस तक ठीक था यह phone, 8999 एक ज्यादा price है, जब यह phone launch होगा, सायद LG कुछ discount देगा, हो सकता है, 7999 में यह phone launch हो जाए, 7999 में यह phone खरीदना कोई खरब, जीज नहीं होगा, अगर आप खरीदना चाहते, 7999 तक आप ख दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आप बताना वीडियो इंफर्मेटिव हुआ या नहीं हुआ, कौन सा चीज आपको अच्छा लगा, और कुछ आप एड करना चाहते, तो नीचे कमेंट सेक्षान पर आपका जो भी suggestion उसके लिए स्वागा थे, आपका compliment के लिए मैं वेट करूँगा, तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को बन नहीं है, तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, तो दोस्तों मिलते है अगला वीडियो में एक नहीं अपडेट के साब, तब तक के लिए भी हल्दी, भी हैपी, टिक केर,